हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। मैं फूलचंद मौर्य आज की अपनी वीडियो में स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज का जो हमारा ये वीडियो बहुत ही आपके लिए खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सारी वो जानकारी देने वाला हूं। अगर आप मैकेनिक हैं या आप मैकेनिक नहीं है, काम करवाना चाहते हैं अपने बाइक का, तो उसमें किन किन पार्ट का आप अगर इंजन का काम करवाना चाहते हैं तो उसके अंदर आपको बिल्कुल भी सावधानी बरतना है, उसमें ज़रा सी कंजूसी नहीं करना है। और किन किन पार्ट के ऊपर अगर आप चाहते हैं ध्यान देना तो इस वीडियो में देख के आप उसको जान सकते हैं कि आपके इंजन के लिए कौन कौन सा पार्ट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और उसको आपको हर हाल में इंजन रिपेयर के समय जब गड़बड़ी होने पर उसे आपको चेंज करवा लेना चाहिए। तो ये सब वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी आगे वीडियो में, तो वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और साथ में चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे आगे भी बाइक से रिलेटेड आपको वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं इतना सारा पार्ट जो है हमारे सामने पड़ा हुआ है और इसका जो है सभी इंजन के अंदर लगता है और ये सभी पार्ट जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो इसमें से एक भी पार्ट जो ख़राब हो जाएगा जो है आपकी इंजन के अंदर बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम कर देगा। गाइस, सबसे पहला जो हमारा रीजन होता है इंजन खुलने का वो होता है रिंग और पिस्टन। पहले आप देख सकते हैं रिंग पिस्टन को कैसे आप जानेंगे कि ख़राब है, इससे इससे आपको चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से जब भी आप देखेंगे तो ये जो है रिंग जो है पिस्टन जो है कुछ इस तरह से घिस जाता है। अभी आप इंजन को खोलेंगे तो देखेंगे कि कुछ इस तरह से यहाँ पे ये स्क्रैचेस आ जाते हैं। ये जो है स्क्रैच जो है आता है तो जिसकी वजह से जो है ये रिंग ये एक साइड से पिस्टन घिसता है, साथ में जो है इसका यहाँ पे रिंग जो लगा रहता है छोटा-छोटा ये भी घिस जाता है, जो पहला रीजन होता है। तो जब भी आप खोलेंगे तो पहले आप इसको देखेंगे कि पिस्टन आपका सही है कि नहीं। अगर आपके पिस्टन में स्क्रैचेज वगैरह नहीं है, हल्का फुल्का अगर धुआं मार रही है बाइक, अगर इंजन ऑयल कम हो रहा है सिर्फ, उस कंडीशन में चाहे तो आप इस रिंग को भी चेंज करके काम चला सकते हैं। दूसरा जो होता है ये वाला हिस्सा, ये ये वाल और उसके साथ में एक सील इस पे प्लास्टिक का लगता है, आपको डिस्प्ले पे दिख पा रहा होगा यहाँ पे। तो ये डिस्प्ले पे जो दिख पा रहा है ये पार्ट जो होता है इसके ऊपर लगता है, इसके वजह से भी बाइक में जो है ये प्रॉब्लम आ जाता है। और ये किस तरह से वाल्व ख़राब होता है देख सकते हैं, ये देख सकते हैं कितना सारा इस पर पड़ा हुआ कार्बन और इसका जो है हिस्सा जो है ये घिस जाता है, जिससे क्या होता है लीकेज होने लगता है। और साथ में ये वाला हिस्सा इस पर चमक जो पड़ रहा है ये वाला हिस्सा जो घिस जाता है, इस पर जब पॉलिश इस पर घिस जाता है तो जिसकी वजह से ऊपर नीचे होते होते तो इसके बीच से जो है हमारा इंजन ऑयल जाने लगता है, जिसकी वजह से हमें इस वाल्व को भी चेंज कर देना पड़ता है। और अगर आप इसको लोकल डाल रहे हैं, मैं आपको एक बार बता दे रहा हूँ कि इंजन के अंदर लोकल पार्ट बिल्कुल भी नहीं आपको डलाना है। जब भी आप इंजन का काम कराना है आपको ओरिजिनल पार्ट ही कंपनी का सामान ही डलाना है, क्योंकि लोकल पार्ट डलाने का नतीजा मैं आपको यहाँ पे दिखा सकता हूँ। ये देख लीजिए, एक पिस्टन हमारे सामने है जिसका है पूरा पिस्टन ही टूट गया था। अब ये जो पिस्टन देख सकते हैं बागल से कहीं पे नहीं टूटा है, सिर्फ ऊपर से टूटा है। उसका रीज़न यही था कि लोकल उन्होंने कहीं से वाल्व डलाया था, जिससे क्या हुआ, उनका वाल्व जो है यहाँ से ये वाला जो है, ये जो है इधर फैला हुआ हिस्सा है, चौड़ा वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा जो है टूट गया। और ये टूटने के बाद में सीधे आके यहाँ पे नीचे सिलेंडर ब्लॉक के अंदर गिर गया। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से रहता है। अब इसके अंदर अगर ये वाल्व का टुकड़ा चला जाएगा तो पिस्टन नीचे ऊपर जब होगा तो जिससे क्या होगा, पिस्टन के ऊपर दबाव पड़ा और ये जो है पिस्टन जो है एल्युमिनियम का होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे छेद हो गया और बाइक उनकी एकदम से बंद पड़ गई। इसका जितना भी डस्ट है पूरे इंजन के अंदर चला गया और क्रैंक वगैरह तक को जाम कर दिया, इतना किक उन्होंने मार दिया। तो कभी भी आप लोकल पार्ट को नहीं डलाएंगे। उसके अलावा जो होता है मोस्ट इम्पोर्टेंट जो होता है ये होता है कनेक्टिंग रॉड किट असेंबली जो किट होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये कनेक्टिंग रॉड असेंबली किट हो, जैसे कि आप क्रैंक, ये क्रैंक के अंदर लगता है, इसी के ऊपर यहाँ पे पिस्टन आके फंसता है कुछ इस तरह से, ऐसे करके यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे फंसता है, ठीक है, ऐसे। अब ये किस कंडीशन में हमें चेंज करना होता है, चलिए आपको मैं बताता हूँ। ये आपको कैसे पहचानना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है। देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ आपको बीच में कुछ गड्ढा टाइप निशान यहाँ पे दिख पा रहा होगा, साइड से मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये इसके बीच में कुछ ये ऐसे लगता है क्रैंक के अंदर और इसी में चलता है। अब इसके बीच में जब ये गैप आ जाता है तो जिससे आप यहाँ पे क्रैंक को जब आप ऐसे ठोकेंगे ऊपर से, तो जिससे क्या होगा, बैलेंस यहाँ से कट कट की आवाज़ करता है। जब आप इंजन को जब चलाते हैं तो यहाँ पे टनटनाहट की आवाज़ आती है इस कनेक्टिंग रॉड के अंदर ये बुश के कटने से। तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, क्रैंक को रिपेयर कराना होता है और ये जो है कनेक्टिंग रॉड असेंबली आपको डलवा देना होता है। इस कंडीशन में आपको यहाँ पे ये, ये सेट पूरा पड़ता है, ये, ये इसका बेयरिंग वगैरह और ये पूरा इसका सेट जो है ये आपके गाड़ी में डलता है। तो जब भी आप इंजन का काम कराएं तो इस पार्ट को ज़रूर आप चेंज करवा लें, इसको रिपेयर कराने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो क्या होगा आपका इंजन फिर से दोबारा आपको खुलवाना पड़ेगा। आपने इसको चेक कर लिया, दो पार्ट आपने समझ लिया। अगर आप मैकेनिक हैं, नए हैं, तो ये आपने इसको समझ लिया होगा। और साथ में अगर गियर के अंदर का आप खोलते हैं तो ये पार्ट जो कुछ इस तरह से गियर के अंदर आपको चेक करना होता है।
ये देख सकते हैं गियर फॉर्क इसको बोलते हैं। ये गियर फॉर्क जो होता है देख सकते हैं, इसको आपको कैसे पहचानना होता है। ये हीरो होंडा का है, इसमें आपको देख सकते हैं यहाँ पे कुछ घाट बना हुआ रहता है दोनों साइड। जब भी आपका घाट यहाँ से घिस जाता है तो इस कंडीशन में क्या होता है, गियर आपका सही से पकड़ नहीं करता। जब आप इसको चेंज करते हैं तो कई बार पकड़ता है, कई बार नहीं पकड़ता है। इस कंडीशन में इसको भी आपको ये अगर ये घिसा रहे तो इसको आपको चेक कर लेना है। यही नहीं किसी भी गाड़ी का हो, इसी तरह से सभी पे बना रहता है। थोड़ा सा यहाँ पे घाट ग्रुप अगर घिसा है तो उसको फ़ौरन आप चेंज कर दें। उसके अलावा जो होता है कुछ इम्पोर्टेंट जो होता है आपका यहाँ पे सिलेंडर ब्लॉक, आपको इसका जो रिंग पिस्टन तो आपने जान लिया, लेकिन आपको इस कंप्लीट सिलेंडर को कब आपको इसको चेंज करना चाहिए, चलिए आपको मैं बताता हूँ। उसके अंदर आप देख सकते हैं कि पिस्टन का एक साइज होता है, जैसे स्टैंडर्ड साइज कंपनी जो आती है देती है, स्टैंडर्ड साइज रहता है। उसके बाद में हम लोग बोर करा के 25 नंबर, 50 नंबर या 75 नंबर, कोई कोई 100 चलाते हैं, लेकिन मैं खुद का जो है एक्सपीरियंस जो हमारा है वही मैं 50 तक ही ज़्यादातर चलाता हूँ, या बाई चांस केस में किसी को पास पैसा ना है तो 75 तक चलाता हूँ, लेकिन उससे आगे नहीं मैं करवाता हूँ। तो इस केस में जो इसका बोर जो है ज़्यादा हो जाता है घिस के, तो उस कंडीशन में हमें इसका जो है पूरा कंप्लीट इसको चेंज करवा देना पड़ता है। अगर इसको आप नहीं चेंज कराएंगे तो जल्दी से दोबारा से फिर से आपका इंजन धुआं मार देगा और ये माइलेज भी कम हो जाता है।
और सक्सेस नहीं।
ठीक है, इस कंडीशन में आपको इसको चेंज कर देना चाहिए। तो आपको पिस्टन के ऊपर कुछ यहाँ पे साइज दिखा लिखा हुआ रहता है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कुछ आपको यहाँ अंक दिख पा रहा होगा, तो जिस पे लिखा हुआ है तो इससे आप जान सकते हैं कि कितने नंबर का है। तो आपको शायद कैमरे में दिख नहीं पा रहा होगा। तो ये कुल ये जो है स्टैंडर्ड साइज है, तो इस पर हमने जो है बोर करा के 25 नंबर तक यूज किया था। इसका जो है जिस गाड़ी में प्रॉब्लम आया था। अगर आपकी बाइक में सिर्फ रिंग की चाहें तो अगर हल्का धुआं दे रही है तो इसका रिंग जो है और इसको चेंज करके आप काम चला सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान देना है कि सिलेंडर के अंदर, इसके अंदर बोर में यहाँ पे भी कहीं पे रगड़ नहीं होना चाहिए चारों तरफ। साथ में आपको पिस्टन के ऊपर भी जरा सा रगड़ स्क्रैच नहीं होना चाहिए। अगर स्क्रैच हो रहेगा तो समझ लीजिए आपकी बाइक में रिंग सक्सेस नहीं होगा। और साथ में इस बात को अब आपको ध्यान रखना होता है कि इस तरह से जब ये रगड़ मारता है तो उसका एक ही रीज़न होता है, ये क्रैंक का कनेक्टिंग का जो है ये, ये होता है, ये होता है। और साथ में इसका जो है क्रैंक के साथ में बेरिंग, बेरिंग ज़रूर आपको चेंज करना होता है कि क्रैंक का बेरिंग में इस तरह से चाला जाता है, देख सकते हैं कितना प्ले है। तो इसका जो प्ले इसके बेरिंग में रहेगा तो जिससे क्या होता है एक साइड क्रॉस करके आपका जो है यहाँ पे क्रैंक चलने लगता है, जिसकी वजह से आपका यहाँ पे इंजन जो है सीज कर जाता है और आपके इंजन से अजीब साउंड होने लगता है। साथ में आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना होता है कि इंजन के अंदर जब भी आप खोलें, गियर का पिनियन सारा आपको ज़रूर चेक करना होता है। गियर का पिनियन किस तरह से चेक किया जाता है, उसका किस तरह से फिटिंग होता है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नीचे आपको दिख पा रहा, आप जाके चैनल पे चेक कर सकते हैं। वहाँ पे हमने रिंग फिटिंग, इसका जो है गियर बॉक्स फिटिंग का पूरा वीडियो बनाया हुआ है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। बाकी आपका इनपुट और आउटपुट शाफ्ट को चेक करना होता है। इनपुट आउटपुट शाफ्ट क्या होता है ये आपको डिस्प्ले पे शो हो रहा होगा। इसको दोनों शाफ्ट को आपको, जिसमें आपका क्लच असेंबली लगता है, साथ में जिसका स्पॉकेट शाफ्ट जो कहते हैं बाहर लगा रहता है, वो वाला दोनों शाफ्ट गियर के गियर बॉक्स में लगता है, उसको आपको चेक करना होता है। साथ में उसका गियर का पिनियन, एक एक गियर को चेक करना होता है, कहीं से घिसा ना रहे। बाकी उसके ऊपर डिटेल वीडियो हमने पहले बनाया है, गियर बॉक्स किस तरह से फिटिंग किया जाता है, उसको किस तरह से चेक किया जाता है एक एक गियर को खोल के, ठीक है, उसको आप देख सकते हैं। पहले मैं मैग्नेट से साइड चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले देखना होता है कि टाइमिंग चैन, ये टाइमिंग चैन में जब खराबी रहेगा तो जिससे क्या होगा, आपकी बाइक के अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा झंझनाहट की साउंड होती है। और इसको अगर आप नहीं चेंज कराते हैं तो कई बार आप देखते हैं कि बाइकों में जो है टाइमिंग आउट होने की समस्या जो होती है, तो टाइमिंग आउट होने की समस्या या टाइमिंग चैन कभी-कभी उतर भी जाता है। तो इस पार्ट के बढ़ने से इसका बीच का जो छल्ला है घिसने से, जिस तरह से आपकी बाइक का चैन घिसता है उसी तरह से ये भी चैन है अंदर का, तो ये भी जब घिस जाता है तो जिस वजह से क्या होता है, बाइक का आपका यहाँ पे टाइमिंग आउट हो जाता है, जिसकी वजह से वाल्व वगैरह भी बैंड हो जाता है और स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी हो जाता है, ठीक है। तो आपको हमेशा इस पार्ट को ओरिजिनल ही डालना है, जब भी आप इंजन काम करवाएं इसको ज़रूर आपको चेक करना है। और साथ में अगर आपकी बाइक हीरो होंडा की है तो इसका पंप गरारी वगैरह आपको कंप्लीट डालना है। कई बार क्या होता है, ये पंप गरारी घिसा रहता है और टाइमिंग चैन को डाल देते हैं, तो जिस वजह से क्या होता है, पंप जो नहीं काम करता है ये गरारी, जिसके वजह से जो है ऑयल इंजन के ऊपर नहीं चढ़ पाता है और जो है ये इंजन सीज मार जाता है। तो इस पार्ट को ज़रूर आपको चेक करें। साथ में इसका जो है ये जो है छोटा बड़ा रोटर जो है हीरो होंडा की अगर आप काम कर रहे हैं तो इसको भी ज़रूर चेंज करें। साथ में इसका गरारी, इसका टाइमिंग गरारी जो है ये, इसको भी ज़रूर सेट कर चेक करें और चेंज भी करें। अगर आप कंप्लीट डालेंगे, किट डालेंगे, ये सेट आता है, तो जिससे क्या होगा, आपका जो है बाइक का जो है लाइफ थोड़ा लंबा रहेगा। कि इन अन, का स्प्रिंग जो कुछ इस तरह से रहता है, अंदर रहता है, जो गियर बॉक्स के अंदर रहता है, जैसे कि डिस्कवर हंड्रेड सी सी बाइक वगैरह हो गया, उस तरह की बाइकों में तो आपको इसका किक स्प्रिंग हर हाल में चेंज कर देना होता है, ठीक है। यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी पार्ट है और देख सकते हैं ये टूटा हुआ है, हीरो होंडा का है। इसके, इसके लिए आपको क्लच खोलना होता है, तो आप चाहें तो इसको नहीं चेंज करेंगे तब भी चल जाएगा, लेकिन हो सके तो चेंज कर दें ताकि रिस्क ना रहे, ठीक है। ये आपने चेक कर लिया, इस, इस पार्ट को ज़रूर आपको चेक करना है। साथ में टाइमिंग चैन को अगर आप चेंज कर रहे हैं तो टाइमिंग चैन को चेंज करने के साथ में इसका टेंशनर को ज़रूर चेंज करें। कई बार क्या होता है, इसके आगे पीछे देख सकते हैं प्ले हो जाता है, तो ये जब प्ले हो जाता है तो जिसकी वजह से हमारा टाइमिंग चेन टाइट अच्छे से नहीं कर पाता, जो टाइमिंग चेन सही रहता है तब भी। तो टेंशनर को हमें ज़रूर चेक करना होता है। इसको अगर आप रिपेयर करना चाहते हैं, अगर आपके पास बजट नहीं है तो इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा, उसको आप देख सकते हैं कि इसका टेंशनर किस तरह से रिपेयर खुद से, खुद से आप कर सकते हैं बिना एक भी रुपया खर्च किए। अब बात आती है हमारी क्लच साइड। अगर आप बाइक का काम कराते हैं तो क्लच के साइड का मेन इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है ये है क्लच प्लेट। पहली बात आपके दिमाग में आता है क्लच प्लेट। क्लच प्लेट को कैसे आप जानते हैं कि ख़राब है या नहीं, ये आप देख सकते हैं। ये कितना हार्ड पड़ जाता है जितना है, और साथ में इसका देख सकते हैं किस तरह से। अगर आप क्लच को नहीं चेंज कराते हैं, ज़बरदस्ती चलाते हैं, तो इसकी वजह से देख सकते हैं कितना सारा घिसावट होता है। ये पार्ट जो है घिस के निकल जाता है इसकी वजह से। ये आपका क्लच हब हो गया, देख सकते हैं किस तरह से घिसा है। इस तरह से अगर घिसावट रहे तो इसको ज़रूर चेंज करें ताकि आपकी बाइक में पिकअप और किक स्लिप की समस्या ना आए। ये और इधर भी देख सकते हैं कितना सारा यहाँ पे स्क्रैचेस पड़ गया है, तो इसी वजह से हमने चेंज किया है। साथ में इसका जो है कंप्लीट इसका किट ही डलाएं। जब भी आप इंजन का काम कराएं इसका क्लच का पूरा असेंबली ही डलाएं हो सके तो। अगर आपकी बाइक का ये सही रहे तो आप क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट इसको जो है ये डलवा सकते हैं। देख सकते हैं इसके ऊपर इस जो है एकदम से प्लेन हो गया है, इसके ऊपर से कुछ निशान टाइप बना रहता है लेकिन एकदम घिस गया है, तो जिसकी वजह से हमने चेंज किया है इसको। और इसका देख सकते हैं किस तरह से इसका जो है जो है ये जो बना रहता है लेदर, ये सब निकल चुका है। उसके अलावा जो होता है एक मुख्य जो होता है आपका ये जो होता है पार्ट क्लच का जो है हाउजिंग, ये हाउजिंग कटोरा जिसको बोलते हैं, ये कटोरा जब ख़राब होता है बाइक में तो देख सकते हैं कि किस तरह से ये होता है, कितना ज़्यादा यहाँ पे प्ले हो जाता है। इसके वजह से आपकी क्लच जो है अच्छे से काम नहीं करता और खटखटाहट की आवाज़ आपकी क्लच से आती है और आपकी साएँ साएँ आपकी बाइक के अंदर होता है। इस तरह से प्रॉब्लम। कई बार क्या होता है इसके गरारी के अंदर भी प्रॉब्लम, ये होंडा साइन का इसका अलग से नहीं मिलता, मिल पाया है, इसलिए इसको हमने असेंबली चेंज किया। चाहे तो आपका हीरो होंडा का रहे तो इसको इतना ही पार्ट को चेंज कर सकते हैं, बीच वाला गरारी आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन आपको कुछ समय बाद आपको पुराना होने पे देख सकते हैं, जैसे कि आपके प्राइमरी गियर पे दाग लग जाता है, उस तरह से देख सकते हैं इसके ऊपर भी दाग बना हुआ है, तो जिसके वजह से आपके इंजन के अंदर हनहनाहट की जब आप एक्सीलेटर लेते हैं तो उस कंडीशन में आपकी बाइक जो है हो हो करती है, तो उस कंडीशन में ये पूरा कंप्लीट इसको डालना ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि बहुत से भाई क्या करते हैं इस प्राइमरी गियर को चेंज करके काम चलाते हैं, तो ये प्राइमरी गियर तो घिसता है, साथ में इसके ये भी चलता है प्राइमरी गियर के साथ में, देख सकते हैं यहाँ पे लगता है। अगर ये पार्ट जब घिसता है तो सोचिए कि अगर आपका पार्ट ये घिस रहा है तो आपके साथ इसके साथ साथ इस पार्ट को भी घिसना लाजमी है। तो जब भी आप करें तो इस पार्ट को, गरारी को और साथ में प्राइमरी गियर दोनों के चेक करें। और ये ज़्यादातर ये नहीं घिसता है गियर, लेकिन प्राइमरी गियर को जब भी आपके बाइक में प्रॉब्लम आए तो आपको प्राइमरी गियर को ज़रूर आपको चेक करना है। और प्राइमरी गियर को हर बाइक को रिपेयर कराते समय, इंजन को रिपेयर कराते समय इस प्राइमरी गियर को ज़रूर आपको चेंज कर देना है। ये आपका दो ढाई सौ, तीन सौ से लेके पाँच सौ के बीच में लगभग आ जाता है, पाँच पाँच सौ तक। तो अगर आपका बाइक साइन है तो पाँच सौ, छः सौ रुपये में आ जाएगा ये वाला गरारी। अगर आपकी बाइक हीरो होंडा की है तो आपका तीन सौ के आसपास आ जाएगा। साथ में जो है आपके, अगर आपके बाइक का ये जो है ऑयल पंप गरारी कुछ इस तरह से प्लास्टिक का है तो उसको ज़रूर आप चेक करें कि इसका तीथ वगैरह तो टूटा नहीं है। और ये तीथ टूटने का जो क्या होता है रीज़न, ये हम लोगों से कि क्लच का हाउसिंग जब हम बिठाते हैं, ये हाउसिंग तो इसके साथ में ये अटैच ऐसे रहता है बहुत जगह पे, ठीक है। तो ये इसको बैठाते समय हमसे गलती होती है मैकेनिक भाइयों से, जो हम इसका तीथ पे तीथ मिलाते नहीं हैं और डायरेक्ट हम चढ़ा देते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारा ये ये टूट जाता है, ज़बरदस्ती करते हैं। तो कभी भी आप पंप गरारी को ज़रूर चेक करें कि ये टूटा तो नहीं है, ये अच्छे से काम कर रहा है। अगर ये बजाज की बाइकों में लगा रहता है, इसको आप ज़रूर चेक करें। अगर आप इसको नहीं चेक करेंगे तो आपका बाइक तब भी आपकी प्रॉब्लम हो सकता है। ये छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान देना होता है। साथ में अगर आप इंजन का खोलते हैं तो आपका हेड के ऊपर जो है, मैंने आपको जिस तरह से बताया, ये आपको चेक करना होता है वाल्व को और वाल्व सील को। उस, उसी तरह से आपको इसके में केम शाफ्ट जो रहता है उसका बेयरिंग और साथ में उसका जो है रोकर चिड़िया जो तो हम बोलते हैं, रोकर और रोक जो है केम शाफ्ट, दोनों आपको चेक करना होता है। केम शाफ्ट कैसा होता है आपको डिस्प्ले पे दिख पा रहा होगा, इसके शाफ्ट इसको कहते हैं। और साथ में जो है रोकर का भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि रोकर किस तरह से होता है। तो इस रोकर को और केम शाफ्ट को दोनों को आपको इस तरह से देखना होता है कि इसमें जो घिसावट ना रहे, अगर उसके जो है घिसावट रहे तो उसको आप चेंज कर दें, क्योंकि और साथ में एक पार्ट हमने बताना आपको भूल गया, तो ये छोटा सा पार्ट होता है हीरो होंडा के अंदर, इस पे लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, ज़्यादातर इंजन खोलते हैं। तो ये छोटा सा इसको जो हम गियर डॉग बोलते हैं, देख सकते हैं कि ये पार्ट जो है एक्चुअली में ख़राब जल्दी नहीं होता, लेकिन हो भी जाता है, क्योंकि ये जो इसका बीच का जो छल्ला है ये उस पर प्ले हो जाता है। कई बार क्या होता है ये हमारा ये फैल जाता है और बाहर हो जाता है। तो ये जब बाहर हो जाता है तो जिसकी वजह से गियर जब हम लगाते हैं तो गियर लगता नहीं है और गियर छूटता भी नहीं है। कई बार ऐसा होता है क्योंकि ये बाहर हो जाता है, गियर को जो है रोक के रखता है, गियर का जो जो वहाँ पे गुल्ला होता है उसको रोक के रखता है, तो ये रोकने का काम करता है ठेसी को। तो इसको ज़रूर आप चेक कर लें, अगर ये ख़राब रहे तो इसको भी आप चेंज कर लें। खोलते हैं तो इसका जो है गियर लीवर वगैरह उसको ज़रूर चेक करें। गियर लीवर अगर आपके बाइक का यहाँ पे एक पहला नंबर यहाँ से चेक करिए, जब भी आप खोलिएगा तो यहाँ से देखिएगा कि इसका जो है थ्रेड वगैरह गया तो नहीं है। थ्रेड अगर गया रहे तो इसको आप चेंज कर दें, क्योंकि इससे क्या होगा कि गियर का आपका लीवर अच्छे से फिट नहीं होगा और दोबारा से आपको इंजन बनाने के बाद में भी दोबारा से खोलना पड़ेगा, क्योंकि एक बार आप अच्छे से फिटिंग करेंगे दोबारा से खोलेंगे तो वो काम उस तरह से रहता नहीं है। तो मैं यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से बना रहता है, देख सकते हैं ये घिस गया है, इसका जो यहाँ से फंसने लगता है, आगे पीछे होने में भी दिक्कत हो जाता है, तो जिसकी वजह से गियर अच्छे से लगता नहीं है। तो इस कंडीशन में इसको हमें चेंज कर देना चाहिए। तो ये सब पार्ट हमने जितना भी था इस आपको हमने बताना चाहा कि इस पार्ट को आपको बारीकी से किस तरह से चेक करना होता है और इंजन के अंदर कौन-कौन सा पार्ट जो है हमें कैसे चेक करना होता है और कब हमें चेंज कराना ज़रूरी होता है या नहीं होता है, इसके बारे में सब कुछ हमने बताया। तो I hope ये आपको इस वीडियो से कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिला होगा, आपने हमारी बातों को समझा और इसको आप अपनी गाड़ी में फॉलो करेंगे। अगर मैकेनिक नए हैं तो उसको आप इस तरह से यूज करके दिमाग को लगा के बाइक में उसको ज़रूर चेंज करेंगे, क्योंकि जो है गाड़ी बनवाने जो आते हैं भाई वो तो कहेंगे भाई कम से कम खर्चे में हो जाए, लेकिन आपकी भी वहाँ पे बदनामी होगी अगर आप अच्छे से नहीं चेक करके लगाएंगे। इंजन के अंदर दोबारा से प्रॉब्लम आ जाएगा, तो जिससे इंजन आपको खोलना पड़ेगा, तो इससे आपकी जो है बदनामी भी होगी। साथ में जो है ग्राहक भाई भाइयों से कहना चाहूँ तो जो भी आप गाड़ी का काम करवाते हैं, थोड़ा सा पैसे बचाने के चक्कर में आपको फिर से दोबारा आपको पैसा लगाना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि आप जो उसी समय आप जो पार्ट इसमें हमने बताया, इन सभी पार्ट को अगर आप मैकेनिक बोलता है कि आपका यहाँ पे ख़राब है तो उसको ज़रूर चेंज कराएं। तो I hope इस वीडियो से कुछ आपको सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे इस चैनल पे बाइक से रिलेटेड आगे भी वीडियो मिलती रहेगी। तो।